हेलो डियर स्टूडेंट्स और पेरेंट्स, आज हम बात करेंगे NEET 2024 की प्रिपरेशन की। आपकी बुक्स और study material का सिलेक्शन कैसे करना है, आपको स्टडी आवर्स के कैसे प्लानिंग करनी है, कोचिंग करना है ऑफलाइन या ऑनलाइन, टेस्ट सीरीज कैसी होनी चाहिए, कितने आवर्स स्टडी करनी चाहिए, सारी बात आज इस वीडियो में बताऊंगा ताकि आपको दो साल का बिल्कुल क्लियर विजन रहे कि आपको क्या करना है। ठीक है, देखिए टू ईयर प्रिपरेशन होगी। आप अब टेंथ से आप इलेवंथ ज्वाइन किया है, साथ में कोचिंग ज्वाइन किया होगा या नहीं किया होगा, सेल्फ स्टडी जो भी है वो डिस्कस करेंगे। तो इसका exam फॉर्मेट क्या होता है, तो 720 नंबर का पेपर होता है, ठीक है, और इसमें जो वेटेज दी जाती है वो 180 नंबर हर सब्जेक्ट की होती है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, जियोलॉजी और बॉटनी। ठीक है, क्वेश्चंस पहले 45 45 आते थे, अब की बार 50 50 कर रखे हैं कोरोना की वजह से, जिसमें पांच ऑप्शन मिलते हैं कि आप कर सकते हो या नहीं। अटेम्प्ट्स अभी तक एक ही अटेम्प्ट होता है, लेकिन 2024 तक हो सकता है इसमें मल्टी अटेम्प्ट्स हो जाएं, जैसे और एग्जाम्स के अंदर है, ठीक है, जैसे जेई के अंदर है। अभी ऑफलाइन मोड है, हो सकता है तब तक आप ऑनलाइन मोड आपका शुरू हो जाए जब तक आप आए। तो बुक्स और study material की बात करते हैं तो देखो बच्चों, सबसे पहले अब जो इसको कंडक्ट करता है वो एनटीए कंडक्ट करता है। एनटीए कहता है कि एनसीईआरटी से ही आएगा। तो एनसीईआरटी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीनों में सबसे मस्त आपकी जो गीता, कुरान, बाइबल है वो है एनसीईआरटी एग्जाम्पलर। एनसीईआरटी बुक्स होती हैं प्लस एग्जाम्पलर ऑब्जेक्टिव कलेक्शन होता है एनसीईआरटी का ही, और वो भी अनसोल्ड वाला, ये प्राइवेट पब्लिशर्स के मत लेना, समझ रहे हो, अनसोल्ड से आपका स्किल डेवलप होगा। दूसरा आपके टीचर्स के नोट्स। आपके टीचर के नोट्स कौन से, ये नहीं वो जो इंटरनेट पे दीदी भैया है हम जैसे लोग दे रहे हैं ना, आपके अपने नोट्स। हम लोग तो देते हैं कि भाई हम जिस अगर किसी बच्चे के पास टीचर नहीं है चलो उसको दे दिया, लेकिन आपको क्या करना है, आपको अपने नोट्स, आपके टीचर जो पढ़ा रहे हैं उस नोट्स को बनाना है, ठीक है। हाँ, इन केस आपके पास टीचर नहीं है तब आप इधर उधर जाइए, अदरवाइज अपने नोट्स और अपने टीचर्स के नोट्स, ठीक है। दूसरा एनसीईआरटी, अब जैसे एक बहुत अच्छी किताब बन जाती है ये, अब इसमें मेरा कोई कमीशन वमीशन नहीं है यार, कभी आप सोचो, ये जो एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हैं, जो एवरेज बच्चा होता है वो एनसीईआरटी की थ्योरी को नहीं समझ पाता, ठीक है। तो अगर हम थ्योरी मान लो लैक करते हैं तो क्वेश्चंस के थ्रू सीख सकते हैं। तो ये जो कुछ बुक्स हैं NCERT at finger tips, NCERT, कई सारे हैं ही ऐसे, आ, तो इसमें से एनसीईआरटी फिंगर टिप्स शायद एमटीजी पब्लिकेशन की होती है ये, इसमें आप question line to line question दे रखा है, तो आप जो भी टॉपिक पढ़ रहे हो उस पर फटाफट आपने क्वेश्चन कर लिए। तो अगर आप इस क्वेश्चन बुक को कर लोगे तो आपको एनसीईआरटी पे कमांड हो जाएगी, और एनसीईआरटी पे जब तक कमांड नहीं होगी तब तक कंसेप्ट क्लियर नहीं होते और हमारा exam का फॉर्मेट भी पूरा नहीं होता। अब अगर एक्स्ट्रा बुक सर जरूरत पड़े तो देखो बच्चों, अगर आपका कोचिंग ऑथेंटिक कोचिंग है, पुराना कोचिंग है और एक्सपीरियंस टीचर ने उसमें मटेरियल बनाया है, तो यहाँ दो बातें होती हैं। अगर कोचिंग study material है आपके पास प्रॉपर तो या तो उसको पढ़ो या कोई रेफरेंस बुक लो। रेफरेंस बुक होती है जिनमें थोड़ी बहुत कंसेप्ट दे रखे हैं और साथ में प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस। तो यहाँ आप दिनेश और एररलेस फिजिक्स में ले सकते हैं, इनमें थ्योरी भी है और क्वेश्चंस का कलेक्शन भी है।
और इसमें दिनेश एरएलएस दोनों फिजिक्स केमिस्ट्री में भी आती है, बायो में जो है वो अच्छी बुक मानी जाती है ट्रूमेंस, तो आप इसमें ट्रूमेंस ले सकते हो, एरएलएस भी ले सकते हो, लेकिन ट्रूमेंस ज़्यादा बेटर बुक्स है जो ज़्यादा टीचर प्रेफर करते हैं, ठीक है। इसके अलावा कोई बुक स्टडी और बुक और कुछ ज़्यादा नहीं करना आपको, ठीक है। अब देखो रेगुलर टेस्ट सीरीज, अब टेस्ट सीरीज बहुत मायने रखती है, आप पढ़ रहे हो लेकिन आपके अंदर स्किल है क्वेश्चन देख के आंसर देने का, तब क्या करोगे? तो उस केस में आपको जरूरत पड़ती है टेस्ट सीरीज की। आपके कोचिंग चाहे ज्वाइन करो, ऑनलाइन करो, कहीं पे भी ऐसी टेस्ट सीरीज होनी चाहिए लगातार दो साल तक आप यूनिट टेस्ट दें, part test, full length test, जिससे आपकी प्रिपरेशन का पता लगे कि आप 720 में से कितने नंबर ला रहे हो। अब देखो, जब तक आप 650 प्लस नहीं लाओगे तब तक आपका दिल्ली जैसे शहर में तो एमबीबीएस नहीं मिलता। तो अगर सेफ साइड रहना है, दो साल आपके पास तैयारी करें तो 650 प्लस रहना चाहिए, ठीक है। दूसरा, जब भी आप पढ़ाई करो तो आपकी क्लैरिटी, कंसेप्ट पे क्लैरिटी होनी चाहिए, यानी कि आज मैं ज़्यादा पढ़ लिया कम पढ़ लिया, इससे मतलब नहीं है। आपके टीचर ने क्या पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा, आपको कितना क्लियर हुआ इससे मतलब है। तो हमेशा कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए, जो टॉपिक आप पढ़ो हर चीज़ को क्लैरिटी के साथ पढ़ो। कोचिंग प्रेफर करें नहीं करें, मेरा अपना ओपिनियन है कि आपको कोचिंग प्रेफर करना चाहिए कि कोचिंग से आपको भाई टीचर्स के एक्सपीरियंस और ये सबसे आपको हेल्प मिलती है, गाइडेंस मिलता है, ठीक है। अब उसमें ऑनलाइन या ऑफलाइन, तो प्रेफर करो ऑफलाइन अगर आपके आसपास अच्छा कोचिंग है। अगर आपके पास आसपास अच्छा कोचिंग नहीं है तब ऑनलाइन की तरफ जाएं। अब ऑनलाइन में क्या करें, तो ऑनलाइन में ऐसे कोर्स ना ज्वाइन करें जहां मास बच्चा है, मतलब बहुत ज़्यादा बच्चे हैं। एक एक बैच में अगर 200, 400, 1000 बच्चे, 10,000 बच्चे हैं, तो भाई उनमें आप कंसेप्ट क्लियर नहीं कर सकते, कनेक्टिविटी नहीं हो सकती टीचर से। तो छोटे कोचिंग ज्वाइन करें, ठीक है। छोटे मतलब छोटे बैच ज्वाइन करें। कोचिंग तो ऐसा ही होना चाहिए जिसके टीचर वेल क्वालिफाइड हो और मतलब एक्सपीरियंस्ड हो। सिलेबस, आपको अपने सिलेबस की मतलब कब तक कंप्लीट करना चाहिए, फॉर्मेट क्या रहना चाहिए। आपका इलेवंथ का जो सिलेबस है वो आपके 2023 की जनवरी तक खत्म हो जाना चाहिए। उससे आप स्कूलिंग में बढ़िया करोगे और बोर्ड मतलब आप कॉम्पिटिशन की तैयारी भी। और जो ट्वेल्थ का है अक्टूबर के 2023 तक, क्योंकि उसके बाद आपका बोर्ड के प्रैक्टिकल शुरू हो जाएंगे और बोर्ड का exam आना शुरू हो जाएगा, उससे पहले तैयारी, फिर उसके बाद आप प्रैक्टिस करोगे क्वेश्चंस की, सारा सिलेबस पूरा हो जाना चाहिए। अच्छा, टेस्ट कभी भी आपको स्किप, जो क्लास है या टेस्ट है वो कभी स्किप नहीं करना। जो टेस्ट से भागते हैं उनके बस की नहीं exam क्रैक करना। अगर आपको टेस्ट से डर लगता है, आप पीछा छुड़ाते हो, एक्सक्यूज लेते हो, तो भाई नहीं है आपके लिए नीट वगैरह। दूसरा यहाँ बहुत जरूरी हो जाता है, जब आप दो साल लगातार पढ़ोगे तो आपको स्कूल में और कोचिंग में बैलेंसिंग करनी मुश्किल हो जाएगी। तो उसका भी एक सीधा तरीका बताता हूँ, आप एनसीईआरटी पढ़िए, एनसीईआरटी पे फोकस रहिए क्योंकि पेपर स्कूल वहीं से बनता है। दूसरा, हमारी वर्कशीट है, हमारे ऐप में जाना, वहाँ वर्कशीट है जिसमें आपको हर चैप्टर में तीस चालीस क्वेश्चन मिलेंगे, उनसे बाहर आते नहीं है स्कूल में क्वेश्चन, बहुत रेयरली क्वेश्चन बाहर आते से आते हैं। तो आपको वो सारे क्वेश्चन वहाँ प्रैक्टिस करनी है, वर्कशीट है वो हमारे ऐप से ले सकते हो, साथ में असाइनमेंट भी ले सकते हो, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्कूल के वो सारे इसमें मिलेंगे आपको, ठीक है। और बाकी कैसे बैलेंसिंग रखनी है स्कूल की दो साल तक, तो लगातार हम वीडियो डालते रहेंगे, आप उन्हें देखते रहना, ठीक है, जहां पे भी आपको प्रॉब्लम आएगी।
कोशिश ये करनी है कि अपने नोट्स क्लास में खुद बनाओ। कई बार टीचर, कुछ टीचर ऐसे होते हैं अच्छा पढ़ा लेते हैं बहुत अच्छा, लेकिन नोट्स बाद में देते हैं। ऐसा नहीं करना, आपको उन नोट्स से ज़्यादा बेटर है कि जब पढ़ा रहे हैं टीचर तभी आप नोट्स बनाओ अपने, ठीक है। और ये सोशल प्लेटफॉर्म है जितने भी है, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, ये सब, इनको अवॉइड करने की कोशिश करो। आप शुरुआत में भी देख रहे हो तो बहुत ज़्यादा जैसे वन शॉट वीडियो, टॉपिक, इन चीज़ों से आपको ज़्यादा वास्ता नहीं रखना अगर रैंकर बनना है, ठीक है। आपको अब टारगेट रहता है कि यार कितने क्वेश्चन पर डे करें हम, पर टॉपिक करें, तो आप एक सीधा सीधा रूल समझ रहे हो, मेरा सबसे बड़ा मतलब आपको मंत्र दे रहा हूँ, आपकी तैयारी कैसे पता लगे अच्छी चल रही है बुरी, आप हर चैप्टर में 400 एमसीक्यू कर जाओ। अगर आपने ये कर दिया हर चैप्टर में, चाहे वो केमिस्ट्री का चैप्टर है, फिजिक्स का, बायो का, तो आपकी तैयारी बिंदास है। और आपने ये नहीं करा, लैग कर रहे हो, तो भाई खतरा है। पूरे दो साल के अंदर लगभग इतने टेस्ट हो जाने चाहिए आपके। आप फोल्डर बनाते रहना और काउंट करते रहना कि सर ने इतने बोले थे, ये है नहीं। सिक्सटी यूनिट टेस्ट, लगभग तीस तीस चैप्टर हैं, थर्टी थर्टी चैप्टर हैं सारे सिलेबस में, तो तीस दूनी साठ हो जाएंगे। माइक गिर गया था। तो साठ चैप्टर होंगे, मतलब साठ टेस्ट हो जाएंगे, हर चैप्टर के दो टेस्ट, ट्वेंटी एफ एल टी होंगे, ठीक है, और बच्चों फुल लेंथ टेस्ट होंगे और ट्वेंटी बीस, बीस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, इतने कम से कम आपको करने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद आपकी जितनी प्रैक्टिस आप जहां से करना चाहो करो। अब देखो टाइमिंग आपके पास कितना है दो साल में, तो जून 22 से लेके अक्टूबर 23 तक सत्रह महीने हैं। अगर मैं तीस घंटे से मल्टीप्लाई करूँ तो पाँच सौ दस घंटे होते हैं। अगर आप डेढ़ घंटा भी हर दिन पढ़ते हो तो आपके पास सात सौ पैंसठ आर है। एक सब्जेक्ट को सही करने के लिए दो साल में, जैसे फिजिक्स को, तो तीन सौ घंटे इलेवंथ में चाहिए, तीन सौ घंटे ट्वेल्थ में चाहिए, आपके पास सफिशिएंट है। छः सौ होने चाहिए, यहाँ पे सात सौ पैंसठ है, यानी कि डेढ़ घंटा पर सब्जेक्ट को देना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात, आपको ऑनेस्ट रहना है अपने प्रति। अगर आपको कोई चीज़ नहीं आती तो आप टीचर से पूछो, छिपाओगे नहीं। मार्क्स कम आए तो उसको भी पचाओ, दोबारा तैयारी करो। हर टेस्ट में भी अगर पाँच पाँच नंबर इंप्रूव करोगे और चालीस पचास टेस्ट दोगे तो देखो चार सौ पाँच सौ नंबर का इंप्रूवमेंट होता है। तो माइनस में भी आए नंबर पहली बार कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आदत नहीं डालनी आपको। पहले नंबर कम आए कोई दिक्कत नहीं, दूसरी बार कम आए कोई दिक्कत नहीं, तीसरी बार कम आए कोई दिक्कत नहीं, चौथी बार नंबर कम आ रहे तो इसका मतलब दिक्कत है, आपको आदत पड़ गई कम लाने की। संघर्ष करो, हर बार अचीवमेंट करो, हर टेस्ट का रिव्यू लो, क्यों गलत हुआ, ऐसे, ठीक है। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो अपने टीचर से और अपने पेरेंट्स से शेयर करिए, वो उसका सोल्यूशन जरूर देंगे। दूसरा, अगर आपको लगता है कि ये सारी चीज़ें अगर कहीं फिजिक्स में आपको प्रॉब्लम आती है तो आप हमारा तेजस बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें सीबीएसई का करिकुलम अलग होता है, कंपटीशन का डे अलग होता है। तो सीबीएसई हफ्ते में तीन दिन और संडे को कंपटीशन कराया जाता है। तो बहुत अच्छा करिकुलम है जिसमें टेस्ट प्रॉपर और छोटे बैच, तीस से पैंतीस बच्चों का बैच होता है, उसमें प्रिपरेशन कराई जाती है। तो आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपके आसपास अच्छा ऑफलाइन कोचिंग नहीं है तो। अगर ऑफलाइन है तो इसके बारे में सोचना भी मत, ठीक है। Wish you all the best बच्चों, मिलते रहेंगे अलग अलग वीडियो के साथ। बाय बच्चों।